तेवारा बैट यार वैसी बड़े दिन उबाद आया है ये ने, कोल रिंग पी अरे हाँ, तू भी तो पीए अरे भाबी, आप नी पीओगी कोल रिंग नहीं, आप पीए ना अरे आप खड़े के बैठ हो ना अरे बैठ जाहिए अरे बैठ हो ना, बैठते क्यों नहीं हो अरे आपके चोट लगी है, ये चोट कैसे लगी आपको वो मैं बात्रूम में गिर गए थी अरे बात्रूम में गिर गए थी अराम के चलना है जाना, बात्रूम में फिसलन बहुत होती है अजय कोटी पीना अरे हाँ यार किस काम से आना हुआ तरको तो यार इदकाट चान्दी हो गया पूरा अरे हाँ काफे टाइम से मिले नहीं तो सुचा कि तिर से मिली लेता हूं और जब से कॉलेज पास-ाउट किया तो ज्यादा मिलने ही पा रहे थे उसके बाद मैं बैंगलो ने बताया तक ने अरे क्या बताओं यार माव आपने जूट बलके गाहूं भुला लिया कि तबित खराब है बेटा जल्दी जल्दी घर आजा जैसी गया वहां यार जिम्मेदारियां सुनाने लग गए यह है वो है बेटा तेरी उमर हो गई शादिगी मैंने का चलो भाई य अच्छे लड़की नहीं मिलती है जो मेरको अर्रेंज मैरिक से मिल गई यार मैं भुआतध मैं किया औरिज्मत अगम यह अजिए लड़के में ब होता हुफ मैं तुभ भावी एक पानी ली आएगे और मता बिजनेस कर चल रहा है सब बढ़े चल अरे धर मिंदर मुझे ना एक बहुत जुरूली मेल भीजनी ते एक मिन लैप्टॉप लियाएगा यार हाँ एक मिन अंदर रखा है रिंकी रिंकी अरे लैप्टॉप लिया ना अरे क्या अंदर रखा है तो तुहीं लिए आने भावी काम कर रही है एक मिनिट लगेगा खाली है अच्छाल भी आया बैटॉप आप इदर आजे लिए दिने गेट खोल ये तया बत्तमी जी है मैं जो कर रहा हूं दर में तर मुझे करने दे देख तु मेरा दोस्त है ड्रामे बाजी मकर गेट खोल एक बार में मैं बोल ल ठीक है ना अगर इसने कुछ बोला ना तुझे इसको जहां से मा डालू और तुझे भी ज्यादा प्रिशान करें हो पुलिस को बुला दूंगा ठीक है ना पिर तु भगतर ही हो जेल के अंदर बैठा हुआ दो मेंट का टाइम देदे मुझे बात करने दे चल ठीक है अब देख तु भी ना अपनी मोत का इंतजार करी हो हाँ जो करना कर लियो तू अरे यह आपको चोड कैसे लगी यह सब ना इसने मुझे मारा है यह मेरे को बहुत मारता है यह एक नमबर का जानवर आदमी है इसके अंदर बिलकुल बे इंसानियत नहीं है अरे आपको मारता है फिर आपने इससे शादी क्यों की? नहीं मेरे इससे शादी नहीं हुई यह मेरे पती नहीं है क्या यह आपका पती नहीं है आपकी शादी नहीं हुई है फिर भी आप इसके साथ रह रही है आप इसका फिर रह के रहे है इस गर के अंदर मजबूरी मैं इसने ना मेरे को जाके मेरी जॉब लगवा देगा इसलिए मेरे घरवालों ने भी सोचा कि शहर में जॉब लग जाएगी तो थोड़े पैसे आ जाएंगे और पापा की इलाज के लिए पैसे हो जाएंगे इसलिए मैं इसके साथ आगई लेकिन जब मैं यहां पर आई ना तो इसकी तो नियत किकल भी कि हुए आने वाले हैं मुझे करीदने के लिए आप बहुत साही टाइम पर आए आप प्लीज मैरी हल्प कर दो मेरी कलो से इस से आपसे म pinch इस दल्वण मेरे साथ क्या होगा प्लीज प्लीज मैं आपसए रिक्वेस्ट कर रहू भीज मैं इतनी डिले विजमा से काल दीजिए प्लीज चलिए आप चिंता मत कीजिए अभी थोड़ी दिर में पुलिस हा जाए कि मैं पुलिस को बुजा देता हूं फिर ऐसे लोगों को सबक मिलेगा तो दोस्तों इस वीडियो के हमने यही बताने की कोशिश की है कि आपको हमेशा ना साफधान रहना चाहिए किसी को पर ट्रस्ट नहीं करना चाहिए क्योंकि ना जब हम मजबूरी में होते हैं ना मुसीबत में होते हैं तो हम किसी को पर ट्रस्ट कर लेते हैं और खासकर लड़किया और उनका ना जाएज वाइदा उठाने की कोशिश की जाती है और हुमन ट्रैफिकिंग की जाते है या इसी लड़कियों को बेच दिया जाता है और उनकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है तो हम यहीं चाहते हैं कि कभी किसी को पर इजिली ट्रस्ट ना करें कहना मैं रिष्टेदार हो या आपके आज प्रोहसी हो बिल्कुल आखे मंगर के कभी ट्रस्ट मत करना और ऐसी और अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर आते रहेंगे हमारी स्ट्रेंथ आप हैं आपकी शेरिंग गया तो वीडियो को शेर जरू करना फोलो करना मिलते अगली विडियों तब तक बाइब टेक यह लग्यों बाइब बाइब